स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का English दुनिया के इस यूट्यूब चैनल पर। सो आज हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं Class 10th का Model Paper Part 2। Part 1 में मैंने सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी का भी कुछ पोर्शन कंप्लीट करवा दिया था। अब सेक्शन सी का सिर्फ ट्रांसलेशन बचा हुआ था और सेक्शन डी बचा हुआ था, तो आज हम उसे पढ़ेंगे पूरा और पूरा पेपर आज हम कंप्लीट कर देंगे। सो, ऐसे ही और वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। और अगर अभी तक हमने, आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। और एक बार साथ में बोलते हैं, English दुनिया में आए हैं तो कुछ सीख के जाना है, बाहरी दुनिया में अगर आपको सफलता पाना है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं हमारा पूरा पेपर। चलिए देखिए, देखिए ट्रांसलेशन जो है ये आपका पूरा 5 नंबर का आएगा, ठीक है। ट्रांसलेशन में क्या लिखा है, प्रकृति एक जीवित शक्ति है, है ना। तो nature is a living force, ठीक है। यहाँ पे मैंने आंसर भी आपका लिख दिया है, आप देख सकते हैं यहाँ से, ये देखिए, nature is a living force, यह अपने शांत और सुंदर रूप में हमारे चारों ओर विद्यमान है, ठीक है। तो it is present all around us in its काम एंड ब्यूटीफुल फॉर्म। जब हम प्रकृति के नियम तोड़ते हैं तो when we break the laws of nature, यह उग्र हो जाती है, इट बिकम्स फ्यूरियस। प्रकृति एक स-, अ, प्रकृति का संरक्षण एवं सम्मान करना हमारा नैतिक दायित्व है। So it is our moral obligation to protect and respect nature. हमें प्रतिदिन कुछ समय प्रकृति के संपर्क में अवश्य बिताना चाहिए। तो वी मस्ट, यहाँ पे शुड नहीं लगेगा, अवश्य, जहाँ पे अवश्य होता है, फोर्सफुली कोई काम कहा जा रहा होता है, वहां पे मस्ट लगता है। तो we must, uh, spend some time with nature. So ये हो गया हमारा ट्रांसलेशन सेक्शन। इतना आप अगर आप कर देंगे तो आपको पूरे पूरे ट्रांसलेशन में 5 नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अब हम पहुंचते हैं अपने सेक्शन डी पे। सेक्शन डी अगर हम देखेंगे तो सेक्शन डी में हमारा सबसे पहला तो एक पैसेज दिया हुआ है और उस पैसेज से हमको क्वेश्चन आंसर करने हैं। तो पहले हम पैसेज पढ़ लेते हैं तभी हमको समझ में आएगा, क्योंकि हमने कल बताया था कल वाले वीडियो में कि आपको पहले तो पैसेज को ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से पढ़ने के बाद उसको समझना है कि उसमें कह क्या रहा है, फिर क्वेश्चंस देखने हैं और क्वेश्चंस के आंसर उसमें आपको तुरंत ही पता चल जाएगा कि इस जगह पे दिया हुआ था, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers.
Draped in a curtain of rain, but suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstones began to fall. These truly did resemble new silver coins. The boys, exposing themselves to the rain, ran out to collect the frozen pearls. तो यहाँ पे दिखा रहे हैं कि जो लेंचो था वो अपने बड़े ही सेटिस्फाइड, संतुष्ट भाव से अपने कॉर्न फील्ड को देख रहा था, लेकिन अचानक से बहुत तेज हवा चलने लगी और उसके साथ साथ हेल स्टॉर्म गिरने लगे और उस, वो जो हेल स्टॉर्म थे वो नए सिल्वर कॉइन की तरह दिख रहे थे और जो छोटे बच्चे थे वो आ, अपने दौड़ के बाहर जाते हैं पानी में और उन फ्रोजन जो कॉइन गिरते हैं हेल स्टॉर्म्स उनको कलेक्ट करने लगते हैं। ठीक है, तो अब हम इसका क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है what did begin to fall along with rain. तो यहाँ से हमको पता चल गया कि उसके साथ पानी के साथ क्या गिरा था, हेल स्टॉर्म्स, यानी कि कुछ पत्थर गिरे थे, ओले गिरे थे। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। Along the, along with the rains very large hail storms begin to fall. ये देखिए ग्रीन कलर से हाईलाइटेड है आपका, ये आपका पूरा आंसर हो जाएगा। देखिए हमने ये आंसर पहले ही सॉल्व करके रख लिया है क्योंकि इसमें यहाँ पे हम अगर सॉल्व करने बैठ जाएँगे तो थोड़ा सा टाइम लग जाएगा और आप लोग का इस समय का जो टाइम है वो बहुत ही प्रीसियस है और हम नहीं चाहते कि वो किसी तरह से वेस्ट हो, तो इसलिए आप जल्दी जल्दी से आंसर देख लीजिए। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो लिंक हमने टेलीग्राम में, आप हमारा, अ, डिस-, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाकर के हमारे टेलीग्राम से ज्वाइन करिए, वहां पे इसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी with full solution. Okay, so चलिए स्टार्ट करते हैं next. Why did the boys go out? तो बच्चे हैं वो बाहर क्यों जाते हैं? तो यहाँ पे हो जाएगा, देखिए हमने यहाँ पे the boys लिख दिया है अलग से, the boys नहीं लिखा हुआ था, तो the boys ran out to collect the frozen pearls. ठीक है, ये हो जाएगा आपका पूरा आंसर। नेक्स्ट आ जाइए, कह रहा है answer number eight, question number eight क्या है हमारा, answer one of the following question in about sixty word. चार नंबर का होगा, लॉन्ग क्वेश्चन है और आपको इसका दोनों दो दिए हुए हैं, इनमें से कोई एक करना है। तो एक है how did Mandela's hunger for freedom change his life. Next है give a character sketch of Anne Frank. तो हमने इसमें पहला आंसर किया हुआ है, तो हम देखते हैं कि क्या है इसका पूरा आंसर। ठीक है, चलिए चलते हैं नीचे, इसका आंसर हमने नीचे दिया हुआ है, ये देखिए आंसर नंबर एट वन। आप ऐसे ही लिखेंगे, वहां पे क्वेश्चन लिखने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। तो चलिए देखते हैं। The hunger for his own freedom became the hunger for the freedom of his people. पूछा जा रहा था कि नेल्सन मंडेला जो हैं उनकी हंग, जो फ्रीडम के लिए जो उनकी हंगर थी उसने उन तर, उनकी लाइफ को कैसे बदल दिया, तो, अ, उसका पूरे जीवन पे क्या प्रभाव पड़ा था, कैसे उनकी लाइफ इसको लेकर के चेंज हुई थी। तो यहाँ पे हम देखेंगे the hunger for his own freedom, मतलब उनकी खुद की जो आजादी को लेकर के जो हंगर थी वो उनके लोगों के जो पीपल्स थे वहां के, उन लोगों के फ्रीडम की हंगर बन गई। This desire of non-racial society transformed him into a virtuous and self-sacrificing man. और इससे एक, अम, कैसे बन गया आदमी सेल्फ सेक्रीफाइसिंग मैन बन गए, जो अपने कंट्री के लिए बलिदान देने के लिए तैयार थे। Thus he joined the American National Congress, फिर उन्होंने अमेरिकन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया। And changed him from a frightened young man into a bold man. और इन्होंने अपने आप को एक डरे हुए आदमी से बदल करके एक बोल्ड आदमी में पूरा ट्रांसफॉर्म कर लिया। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर एट हमारा हो गया है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। Answer any two of the following question in about twenty five words each. तो पच्चीस वर्ड्स का एक आंसर लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे दो दो नंबर के हमारे दो हैं, तीन क्वेश्चन दिए हैं, तीन में से हमको कोई दो करने हैं और दो दो नंबर के होंगे, ठीक है। तो पहला पूछ रहा है describe any two tourist place of Coorg. दूसरा क्वेश्चन है where where were the monthly accounts of bakers recorded. Why did Valli want to ride on the bus. तो वली जो है वो बस पे क्यों राइड करना चाहती थी। मंथली अकाउंट्स जो होते थे बेकर्स के वो कहाँ रिकॉर्डेड होते थे, और कुर्ग के कोई दो टूरिस्ट प्लेस बताने हैं। इनमें से कोई दो क्वेश्चन हमको करने हैं, ठीक है। तो हम दो करवा देते हैं। और देखिए अगर आपको ये पूरे जो चैप्टर हैं आपने नहीं पढ़े हैं तो इस हमारे इस चैनल पे इन पूरे पूरे चैप्टर का सोल्यूशन दिया हुआ है। मैंने लाइन बाय लाइन बहुत अच्छे से हिंदी में एक्सप्लेन किया है, आप वहां से जाके पढ़ लीजिए। अभी भी समय है, आप अभी भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए नाइन का नंबर टू हमने दिया है आंसर, दूसरा वाला कि मंथली अकाउंट बेकर्स कहाँ रिकॉर्ड करते थे। तो monthly account of the bakers were recorded on some walls in pencil. Pencil से जो घर होते थे, घर, घरों की दीवारों के ऊपर रिकॉर्ड होते थे। नेक्स्ट है वली के बारे में पूछा गया था, ठीक है। वली के बारे में क्या पूछा था गया था, एक बार फिर से हम क्वेश्चन देख लेते हैं। Why did Valli want to ride the bus. Valli जो है वो बस में क्यों राइड करना चाहती थी, ठीक है। तो इसको देखते हैं, ये हमारा आंसर नंबर है नाइन का three. Valli used to watch the bus on its hourly rounds through her street every day. Valli हर रोज जब बस वहां से राउंड में गुजरती थी, हर घंटे की जो राउंड होते थे वहां से वो खड़े होकर के बस को देखती थी। The sight of the bus filled with new passengers every time gave her unending joy. और हर बार वो नए पैसेंजर्स के साथ आती थी जिससे वली बहुत ज्यादा खुश हो जाती थी। She was curious and wish to ride it once. और उसके अंदर यहीं से इच्छा जगी कि वो एक बार बस पर बैठे। So she wanted to ride on the bus to enjoy it. ताकि वो इसीलिए बस पे बैठना चाहती थी ताकि वो बस को वहां पे बैठ करके एंजॉय कर सके। नेक्स्ट थर्टीन नंबर आ जाते हैं, एक मिनट, नहीं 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 रुकिए, नाइन हो गया। नाइन के बाद हमारा टेन नंबर, टेन नंबर में है मैचिंग, ठीक है। लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है, ठीक। तो यहाँ पे देखते हैं हमारा पहला है वेंडर। वेंडर कौन होता है?
बताइए। वेंडर मीन्स होता है विक्रेता, जो यहाँ वहाँ से जा जाकर चीजों को बेचते हैं, उनको कहते हैं वेंडर, ठीक है। तो यहाँ पे हॉकर, हॉकर और वेंडर दोनों का ही मतलब होता है विक्रेता, तो ये मैच हो जाएगा। प्रिजर्व, प्रिजर्व मीन्स होता है किसी चीज को सुरक्षित रखना या संरक्षित करके रखना, और यहाँ पे कीप सेफ, केप्ट सेफ, इसका भी मतलब होता है सुरक्षित रखना, तो ये वाला भी सेकंड वाला लास्ट वाले से मैच हो जाएगा। मॉन्क मतलब होता है साधु और सेज मतलब भी साधु होता है, तो ये दोनों आपस में मैच हो रहे हैं, ठीक है। मॉन्क वगैरह बुद्धिस्ट में होते थे, हमारे हिंदू धर्म के सेज यानी कि साधु होते हैं, ठीक है, लेकिन हैं दोनों ही तपस्वी जो मेडिटेशन करते हैं, ध्यान करते हैं, वही, ठीक है। तो आगे चलते हैं, टेन नंबर हो गया हमारा, इलेवन पे पहुँचते हैं। इलेवन में क्या कहा गया है, read the following extract and answer the question given below it. तो पूरी हमको लाइंस पढ़नी है और उसके बाद इनके क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree, जिस तरह से एक कौवे ने हिला करके गिरा दिया डस्ट ऑफ स्नो, क्या डस्ट ऑफ स्नो यानी कि बर्फ के छोटे छोटे से कण हिला करके राइटर के ऊपर गिरा दिया उस फ्रॉम अ हेमलॉक ट्री, कहाँ से, हेमलॉक ट्री से, यानी हेमलॉक एक जो पॉइजनस ट्री होता है उस पर एक कौवा बैठा था जिसने ऊपर पेड़, पेड़ से कुछ बर्फ के जो छोटे छोटे से कण होते हैं, जो बर्फ, बर्फ बरसती है, रेनफॉल होती है, उस पे पेड़ पे कुछ जमे हुए कण थे जो गिराया इनके ऊपर, और इससे इनका मन काफी चेंज हो जाता है, काफी हैप्पी हो जाता है। तो वही यहाँ पे पूछ रहा है कि पहला क्वेश्चन क्या है, where was the poet standing. तो पोएट कहाँ खड़े थे, पोएट पेड़ के नीचे खड़े थे, हेमलॉक ट्री के नीचे, तभी तो कौवा उस पेड़ पर से उनके ऊपर बर्फ के पार्टिकल्स गिराएगा। तो the poet was standing under a hemlock tree, ये आपका पहला आंसर हो जाएगा, ठीक है। Point out the rhyming words in the stanza. अब यहाँ पे राइमिंग वर्ड्स क्या हैं, तो क्रो, ये एक राइमिंग, राइमिंग वर्ड हो गई, मी, स्नो और ट्री, ये आपकी राइमिंग वर्ड्स हो गई। तो क्रो हो जाएगा ए, मी हो जाएगा बी, क्रो स्नो मैच हो रहा है इसलिए ये भी हो जाएगा ए, और मी और ट्री मैच हो रहा है इसलिए ये हो जाएगा B, A B A B, ये आपकी राइमिंग वर्ड बनेगी। यहाँ पे हमने दिया है crow A, me B, snow A और tree B, A B A B, ये आपकी राइमिंग वर्ड बनेगी। आप इसको पूरा कंप्लीट लिखिएगा, ठीक है। ये हमने राइम स्कीम भी लिखी है और राइमिंग वर्ड्स भी लिखे हैं, दोनों ही चीजें हमने मेंशन की हैं, आप दोनों ही करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आइए question number eleven, write the central idea of the one of the following poems. दोनों में से किसी एक पोएम का सेंट्रल आइडिया लिखना है, या तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन है जो ज्यादा बेटर है आप लोग के लिए। अगर आप ये दो से तीन पोएम याद कर लेंगे अच्छे से, दो सौ तीन पोएम की चार चार लाइनें भी याद करके पेपर में जाएँगे, तो ये जो आपके नंबर हैं, कितने नंबर के, चार नंबर पूरे, ये आपके चार नंबर आपको अच्छे से मिल जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कहा गया है, Write four lines from one of the poem given in your text book, do not copy the lines given in the question paper. तो आपको चार लाइन लिखनी है, लेकिन ये जो चार लाइन होंगी ये ऊपर वाली लाइन से आप कॉपी नहीं करेंगे, जो इस पेपर में दी है वो लाइंस नहीं लिख सकते, उनके अलावा कोई दूसरी लाइंस लिखनी है। तो ये हमने ट्वेल्व नंबर आंसर यहाँ दिया हुआ है। हमने फो-, जो फॉग पोएम है उसका दे दिया है, काफी छोटी पोएम है, आप, आप लोग के लिए लिखने में बहुत ही ईजी होगा। फॉग बाय कार्ल सैंडबर्ग, ये आर जी यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है, आर और जी ऐड हो जाएगा। सैंडबर्ग पूरा है, शायद कट गया है लिखने में। नेक्स्ट आइए, यहाँ पे देखिए चार लाइन दी है। The fog comes on little cat feet, it sits looking over harbour and cities. यहाँ से आपका ये फोर लाइंस कंप्लीट हो जाती हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से आप एक पोएम लिख देंगे, इसके आपको पूरे नंबर मिल जाएँगे। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ पे क्या है, answer two of the following question in about twenty five word each. अब यहाँ पे दो क्वेश्चंस करने हैं ट्वेंटी फाइव वर्ड्स के आपको, ठीक है, दो क्वेश्चंस ट्वेंटी फाइव वर्ड्स के करने हैं। तो why is Mrs Pumphrey worried about Tricki, Mrs Pumphrey Tricki को लेकर के क्यों चिंतित रहती थी। तो नीचे चलते हैं, देखिए यहाँ पे हमने आंसर दिया हुआ है आपको थर्टीन नंबर का one. Pumphrey is worried about Tricki because he would eat nothing and spent all his time laying on the rug and panting. तो ट्रिकी कुछ भी खा पी नहीं रहा था, वो बस पड़ा रहता था और पड़े पड़े हाँफता रहता था। इस वजह से मिसेस पम्फ्री उसको लेकर बहुत चिंतित थी। He refuse to eat his favourite dishes, या यहाँ तक कि वो अपनी जो फेवरेट यानी सबसे पसंदीदा डिशेस होती थी उनको भी खाने पीने से मना कर रहा था। And would have bouts of vomiting, और उसको उल्टियां आ रही थी। बाउट्स ऑफ वोमिटिंग मतलब उसको उल्टियां आ रही थी। तो ये हो जाएगा आपका आंसर इसका, ठीक है। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट आते हैं थर्टीन का टू आंसर क्या है, क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं। What were the reasons for Matilda's unhappiness, तो ये है द नेकलेस से लिया गया है आपका, द नेकलेस चैप्टर था उससे लिया गया है। मटिल्डा क्यों नाखुश थी अपनी लाइफ को लेकर के, वो खुश क्यों नहीं थी। तो यहाँ पे आप देखेंगे Matilda was unhappy in her, in her early married life because she was dream to live a luxurious life partner but she married a clerk. तो वो चाहती थी कि उसकी कोई बहुत बड़े घर में शादी हो, वैसा ही वो उसका जो जन्म हुआ था जैसे भगवान से कोई मिस्टेक हो गई हो और वो एक बड़े घर में जन्म लेने के लिए पैदा हुई थी, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता। उसकी शादी एक गरीब आदमी से हो जाती है जो कि एक क्लर्क होता है, ठीक है। तो इस वजह से वो अपनी लाइफ को लेकर के खुश नहीं थी, उसको पूरी रॉयल लाइफ नहीं मिल रही थी। हैंड she remain अनहैप्पी, इसलिए वो खुश नहीं रहती थी। Matilda was unhappy because she was born in a family of clerk, वो क्लर्क की फैमिली में जन्म ली थी। And also married in not a wealthy family, और उसकी शादी भी किसी बड़े घर में नहीं हुई थी। तो ये हो जाएगा आपका आंसर नंबर थर्टीन का टू। अब नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पे दो करने थे, हमने दो कर लिए हैं, ठीक है, पहला और दूसरा हमने कर लिया है। अब नेक्स्ट आते हैं फोर्टीन नंबर पे। Answer One of the following question in about sixty word. अब इनमें से कोई एक क्वेश्चन करना है सिक्सटी वर्ड का। क्वेश्चन क्या है? Give a character sketch of Bholi. तो या तो भोली का कैरेक्टर स्केच बताना है आपको, उसका चरित्र चित्रण की भोली कैसी थी, उसका स्वभाव कैसा था, उसकी लाइफ कैसी थी, पूरी चीजें बतानी है। और दूसरा है how did Ebright discover an unknown insect hormone, और किस तरह से इब्राइट ने एक अननोन इंसेक्ट हार्मोन के बारे में डिस्कवर किया। तो ये भी चैप्टर आप हमारे पढ़ लीजिएगा, आपको पूरा पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं फोर्टीन का आंसर, जो कि हमने थोड़ा सा ऊपर दिया हुआ है, ये देखिए। Bholi was a simple but sensitive girl. Bholi कैसी है? एक सिंपल और सेंसिटिव लड़की थी। Unfortunately she suffered from a head injury, और उसकी एक, अ, हेड इंजरी हो जाती है, मतलब कि वो जब छोटी थी तो वो गिर गई थी, अ, जब वो, अ, ख-, उस पर लेटी हुई थी फो-, चारपाई पे, तो वो उसी से गिर गई थी। एंड स्मॉल पॉक्स उसके कुछ निकल आए थे। It made her suffer all through her life, जिसकी वजह से वो पूरी लाइफ सफर करती है। She could not speak till she was five, जब तक वो पाँच साल की नहीं जाती तब तक वो बोल नहीं पाती अच्छे से। She stammer when she started speaking, जब वो बोलना चाहती है तो वो हकलाती है। The attack of smallpox and had permanently disfigured her whole body, leaving black pock marks. उसके पूरे चेहरे पर, उसके पूरे शरीर पर ब्लैक कलर के मार्क्स हो गए थे स्मॉल पॉक्स की वजह से। She was hard working and decided learner, और, अ, डेडिकेटेड लर्नर, वो काफी हार्ड वर्किंग थी, वो आगे चल के पढ़ाई भी करती है, अपनी पढ़ाई को लेकर डेडिकेट होती है। विद हर टीचर सपोर्ट, उसकी टीचर उसको सपोर्ट करती हैं। She grew to be confident, काफी कॉन्फिडेंट, बोल्ड और इंडिपेंडेंट हो जाती है। सीइंग हर टीचर्स फेथ, अपने टीचर का विश्वास देख करके। In her ability she made efforts to improve herself, वो अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करती है। Her confident and bold attitude to raise her voice against the social evil, समाज में हो रही जो बुराई है उसके खिलाफ वो अपनी आवाज उठाती है। Prove that she was educated in, और उसने वो प्रूव किया कि वो काफी पढ़ी लिखी और एजुकेटेड गर्ल है। तो ये हो जाएगा आपका पूरा आंसर। आप इतना कर दीजिएगा, आपको पूरे अच्छे अच्छे नंबर मिल जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं, फिफ्टीन हमारा हो गया, हमको एक करना था, नहीं सॉरी फोर्टीन हो गया है, फिफ्टीन हम देखने जा रहे हैं। फिफ्टीन में क्या है, ट्रू फॉल्स है, ठीक है। आ, एक एक नंबर का है ट्रू फॉल्स। तो पूछ रहा है मटिल्डा ऑलवेज रिमेन्ड हैप्पी, तो ये फॉल्स होगा, मटिल्डा अपनी लाइफ से खुश नहीं रहती थी, तो ये हो जाएगा फॉल्स। नेक्स्ट पूछ रहा है James Herriot was veterinary surgeon, तो क्या जेम्स हैरियट जो थे वो वेटरनिटी सर्जन थे? तो बिल्कुल थे, ये ट्रू हो जाएगा। ये मिसेस पंफ्री वाला जो चैप्टर है, अ, ट्रिम्फ ऑफ सर्जरी, तो वहाँ से लिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं, यहाँ पे आपको, अ, सेंटेंस को फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रिफिन वाज, ग्रिफिन कौन था, ये किस चैप्टर से लिया गया, सबसे पहले तो ये बता दीजिए आप लोग हमको, जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि ये ग्रिफिन वाला जो है ये किस चैप्टर से लिया गया है, सभी लोग बताएँगे।
जल्दी जल्दी कमेंट हम आपका देख रहे हैं, जल्दी जल्दी बताइए, नहीं आ रहा किसी को? हाँ, तो ये हो जाएगा आपका साइंटिस्ट, ठीक है, फुटप्रिंट विदाउट फीट से लिया हुआ है, ठीक है। ग्रिफिन जो एक साइंटिस्ट था जो गायब हो जाता था, तो वो एक साइंटिस्ट था ना, वही होगा। आगे चलिए, रामलाल एल्डेस्ट डॉटर वॉज, ये किस चैप्टर से लिया है जल्दी से बताइए सभी लोग। भोली से लिया हुआ है, ठीक है। रामलाल की जो एल्डेस्ट डॉटर थी वो कौन थी? राधा, राधा रामलाल की एल्डेस्ट डॉटर थी। और इसी के साथ ये हमारा पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व हो जाता है। और ऐसे ही और वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। ज्यादा से ज्यादा संख्या में हमारे साथ जुड़े रहें। इस बार कलम बोलेगी आपकी परीक्षा का हाल, तो यही हमारा है अब की बार नब्बे पार, ठीक है। तो अब की बार क्या करना है, नब्बे पार जाना है, है ना। तो सभी लोग अच्छे अच्छे से नंबर लाइएगा। All the very best to you all, और जुड़े रहिए हमारे साथ जब तक आपके पेपर नहीं हो जाते हैं। हम आपको लगातार अच्छी अच्छी वीडियोस प्रोवाइड कराते रहेंगे और कोशिश करेंगे कि आपके लिए कुछ और अच्छे सरप्राइजेस आगे निकल के आए। तो उसके लिए आप पहले हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और वॉचिंग बढ़ाइए। अगर आप लोग वॉचिंग बढ़ाएंगे तो हम, ये हमारी तरफ से पक्का वादा रहा कि आप हमारे चैनल पे आने के बाद डिससेटिस्फाइड तो बिल्कुल नहीं होंगे। हम आपके लिए सरप्राइज एक ना एक नए लाते ही रहेंगे, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ अपने वीडियो को एंड करते हैं। तो हमें सभी लोग okay, take care, good bye, thank you and thank you so much.